उचित शिक्षा के विना एक बैट अपने जीवन के सभी शैक्षिक लाभों से वंचित रह जाता है शिक्षा ही नीजी वा पेशेवर जीवन में सफलता की इकलोती कुंजी है किन्तु क्या करें आप भी चाहते हैं कि आपका पाल बेहतरीन माहोल में रहकर उतकरिष्ट शिक्षा हासिल करें लेकिन आपकी आर्थिक स्थिति इस बात की इजाज़त नहीं देती कि आप अपने बच्चे को आधुनिक वा उतकरिष्ट शिक्षा व्यवस्था का हिस्सा बनाएं तो ऐसे ही आर्थिक रूप से पिछड़े कमजोर वा ग्रामीड छेत्रों के बच्चों के लिए उत्तर प्रदेश के दो जिलों बुलंद शहर वा सीतापुर में शिव नादर फाउंडेशन द्वारा संचालित विद्याग्यान विद्याले एक बेहतरीन आउसर लिए खड़ा है जो कि आधुनिक शिक्षा की सभी सुविधाओं से सुचजित बेहतरीन माहौल में आपके बच्चे को छठवी से बार्वी तक की पूर्णता हनेशुल को शिक्षा देने के लिए प्रतिवध्ध है आज विद्याग्यान स्कूल में प्रवेश प्रक्रिया से संबन्धित सभी जानकरियों के साथ विद्याले द्वारा दी जा रही सभी सुविधाओं के बारे में आपको आउगरत कराने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि यह वीडियो आपके बच्चे के जिन्दगी बदल सकता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि विद्याग्यान द्वारा आपके बच्चे को किस तरह की सुविधाएं दी जाती है अगर infrastructure की बात करें तो विद्याग्यान का campus विश्वस्तरी ये है जहां पर आपके पाले को आधुनिक शिक्षा हे तो एक बहतरीन माहौल प्रदान किया जाता है यहां पर आपको उच्च गुडवत्ता के शिक्षकों के साथ साथ आधुनिक classrooms भी प्रुवाइड की जाते है विद्यार्थियों हे तो सुसजित प्रयोग शालाएं हैं हरे भरे खेल के मैदान के साथ साथ रहने वा खाने हे तो उत्तम विवस्ता है विद्यार्थियों के पूर्ण व्यक्तित्तों विकास हे तो एक्ष्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज का विशेश ध्यान दिया जाता है वह समय समय पर इस तरह की चीज़ें आयोजित की जाती है बच्चों के मोटिवेशन के लिए प्रसिद्ध व्यक्तित्तों को भी इन्वाइट किया जाता है और यह सब कुछ आपको पूर्णता नहिशुल्क प्रदान किया जाता है इसके लिए आपसे एक रूपए भी चार्ज नहीं किया जाते यहां तक कि आवेदन फार्म से लेकर सब कुछ आपका A to Z नहीशुल्क ही है तो यह तो रही बाद सुविधाओं की अब हम बात करते हैं कि आखिर कैसे आप अपने बच्चे को विद्या ज्यान में प्रवेश दिला सकते हैं क्या eligibility हैं और क्या है पूरी प्रक्रिया तो मैं पहले बता दूँ कि दोनों ही campuses बुलंद शहर और सीतापुर की प्रवेश प्रक्रिया एक साथ ही common रूप से आयूजित की जाती है तो अब हम बात करते हैं कि क्या है योग्यता आखिर कौन-कौन विद्या ज्यान की प्रवेश परिच्छा का आवेधन कर सकता है तो सबसे पहली बाद आपको उत्तर प्रदेश राज्यका ही निवासी होना चाहिए दूसरा पॉइंट है कि तीसरी और चौथी कक्षा की पढ़ाई आपकी पूरी करते हुए आपका पाल पांचमी कक्षा में अपीर होना चाहिए और उसकी यह पढ़ाई किसी सरकारी स्कूल या फिर मानिता प्राप्त स्कूल से होनी चाहिए मतलब आपका बच्चा तीसरी और चौथी पास करके पांचमी कक्षा में अध्यन रथ होना चाहिए अगला पॉइंट है एज क्राइटेरिया तो बॉइज के लिए 10 साल से 12 साल की उम्र निजधारित की गई है जहां गर्ल्स के लिए 10 से 13 साल की उम्र भी चलेगी चौथा और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां भी है कि बच्चे के माता पिता की आय एक लाख रुपए प्रतिवर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए जिसके लिए उन्हें आय प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करना होगा तो यह तो रही eligibility के बाद अब हम बात करते हैं कि इसकी प्रवेश प्रक्रिया कैसी है तो हम आपको पताना चाहेंगे कि इसके प्रवेश हेत्व आवेदन फॉर्म सितंबर 1917 से ऑक्टूबर तक आ जाते हैं इसकी प्रवेश परीक्षा तीन चरणों में होती है प्रथम चरण में प्रानभिक परीक्षा होती है जो की MCQ वेश्ड होती है और प्रथम चरण की यह परीक्षा नवंबर तक करा ली जाती है और इस परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले 2-5,000 स्टूडेंट्स को मुख्य परीक्षा हेत्व गुलाया जाता है जिसमें स्टूडेंट्स का मेडिकल वा अन डॉकुमेंट्स को वेरिफाई किया जाता है और फाइनली आपके बच्चे को प्रवेश दे दिया जाता है तो ये रही आपके लिए एक महतुपोर्ण जानकारी अगर आप भी अपने बच्चे को उच्य गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करना चाहते हैं और आर्थिक रूप से कमजोर हैं तो निश्चित ही आपको आपके बच्चे को यहाँ फॉर्म भरने के लिए जरूर प्रवेश पाने के बाद कभी भी आपके बच्चे को पीछे मुड के नहीं देखना होगा और अधिक जानकारी के लिए आप विद्याग्यान की आधिकारिक वेबसाइट www.vidyagyan.in पर विजिट कर सकते हैं वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको informative लगी होगी ऐसे ही और informative वीडियो पाने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं